संयुक्त मोर्चा के तत्वाधान में आज 40 दिन से रीवा जिले की करहिया मंडी में हम लोग बैठे हैं 40 दिन हैं और देश में किसान 78 दिन से दिल्ली की चौकट पर बैठा है और देश के प्रधान मंत्री और क्रशी मंत्री इस तरह अनरगल और उटपटांग बयान दे रहे हैं कभी किसानों को खालिस्तानी कभी टुकडे टुकडे गेंग कभी आतंकवादी लेकिन 77 दिन के बाद कल जब देश के प्रधान मंत्री ने आंदोलन कारियों को परजीवी कहा तो देश की मीडिया देश के नेता राज्य सभा और लोक सभा के नेताओं ने उनको परजीवी के बयान पर घेरा कल 77 दिन के बाद प्रधान मंत्री ने आज पेपरों में छपा है कि आंदोलन पवित्र है जिस तरह से ये आंदोलन किसानों का आंदोलन है और किसान अपनी तीनों काले कानून वापस कराने और MSP का लिखित गारंटी चाहता है ये आंदोलन तभी खतम होगा और सरकार भी मानेगी प्रधान मंत्री जी 77 दिन में आज आपने आंदोलन को पवित्र माना है ये आंदोलन तीनों काले कानून वापस कराएगा और जब तक वापस नहीं होगा हम लोग घर नहीं जाएंगे जय जवान जय किसान